Magnification of Mirror, बहुत important है ध्यान से देखना, Magnification of Mirror में सबसे पहले Concave Mirror की बात करते हैं, Concave Mirror में दो case है, या तो Real का या Virtual का, अगर Real की बात करते हैं, तो Object और Image are on the same side, और Image inverted बनती है, तो Magnification का formula minus H2, क्योंकि Image inverted है, और H1 तो positive है, और Object और Image are on the same side, तो minus V by minus U, यह minus minus पट जाएगा, और इस minus को मैं right side पे ले गया, तो यह मेरी Magnification का formula, आप यह सोचेंगे, क्यों किया, जुरुत क्या थी, दो मिनट रुकें, ऐसा क्यों करते हैं, आप भी बताता हूँ, अगर आपको नहीं करना, कोई बात नहीं, आप यही तक छोड़ दें, कोई जिक्कत नहीं, तो यह किसका case है, real का, अब अगर मैं real की बात करूँ, तो Magnification negative होती है, और Concave का case है, और Real का case है, अब अगर मैं virtual की बात करूँ, प्लीज यहाँ पर lens की जगा mirror करना कलती है, यह mirror है, अब अगर मैं virtual, इस मैं virtual की बात करूँ, चाहे वो convex की, चाहे concave की, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि virtual हनेशा on the other side ही बनता है, और सीधा बनता है, इरेक्ट बनता है, उल्टा तो बनता नहीं, तो H2 भी positive, H1 भी positive, और V positive, U negative, इसे लिखें प्लीज, तो magnification का यह formula है, और यह बात समझ में आ रही होगी, जो real images है, उनकी magnification negative थी, और इनकी magnification positive है, आपको के positive कैसे, यह तो negative है, आपने magnification का sign जो देखना है, वो यहां से देखना होता है, अगर आपकी image उल्टी है, फिर negative है, magnification, और अगर सीधी बन रही है, तो positive है, V और U के sign स magnification है decide होती है, height से decide होती है, inverted है तो negative और अगर सीधी है तो positive, put out इसमें, अब problem क्या आती है, numerical करते हुए, confusion होती है, confusion यह है, कि मेरे को ना दो दो formula याद करने पढ़ते है, magnification के, एक मेरे को याद करना पढ़ता है, virtual का, और एक मुझे याद करना पढ़ता है, real का, और यह ब minus यहाँ यह formula यूज करो, यह formula real का और यह virtual का same है, बस तुम ना यही formula लगा दो, चाहे real है, चाहे virtual तुमारा question दलते नहीं हो सकता, और ऐसा ही shortcut हमने lens में किया था, lens में हमने क्या किया था, एक ही formula लगा लो, h2 by h1 is v by u, mirror में लगा दो, h2 by h1 is minus v by u, कि mirror के सारे cases lens के उल्ट sign लगाना पड़ता है, तो इसलिए यह best formula है, अब चाहे real है, चाहे virtual है, तुम बस यह formula लगा देना, तुमारा question गलती नहीं हो सकता, इसमें यह formula universal formula है, clear है यहाँ तक, बस यह formula को note कर लेना आपने, important box में, इसको box में डालना चाहिए rather, मैंने उसमें डाल दिया, यह वाला important formula है, और यह, पस यह दो याद करने हैं, और यह याद करना है, कि magnification real की negative है, और magnification virtual की positive है, यह note कर लेना है, सबसे important यह terms है, तो booklet में note कर लेनी है चीज़े, यह लिखी नहीं होई उसमें, झीज़े, यह लोन है, यह यह, यह लग में घसी यह ठीक निकली है यहां तक ठीक है देखो फस्ट और हां वो दो फॉर्मॉले भी मैनिफिकेशन का यू के साथ मैनिफिकेशन का वी के साथ ऐसी हमने लेंस के भी यूज किये थे ऐसी मिरर के बहुत इंपोर्टन फॉर्मॉला दोनों के दोनो एफ और यू का नोट कर लो एफ और वी का भी नोट कर लो द ठीक, यह लो फिर, शुरू करते हैं, first question, object is placed 10 cm and 5 cm in front of concave mirror, दो question है, तो u की value कितनी है, पहले 10 है, यू की value पहले 10 है, तो object is placed at a distance of 10 cm, तो u तो negative minus 10 है, और कौंसा mirror है, concave है, concave का मतलब focal length negative है, इसका मतलब radius में negative है, r by 2 focal length भी negative है, आपको पताना है, image का बनेगी, तो लगाओ mirror का formula, f पता है, u पता है, solve करके v निकाल ले नहां negative है, अगर v negative है, u भी negative है, तो यहनी कि object and image are on the same side, ऐसा कब होता है, जब image क्या बनती है, real, virtual mirror में opposite side बनती है, और real on the same side, तो image real बनती है, और बड़ी बनेगी की छोटी बनेगी, बड़ी, कैसे बड़ी पता लगा, बिलकुल, तुम v की magnitude को u के magnitude से divide कर लो, v बढ़ है और u, छोट है, तो आपको magnification पता है, v by u होता है, तो obviously v और u, v बड़ा है, यू छोट है, तो magnification greater than 1, तो बड़ी ही बनेगी, उल्टी बनेगी, inverted बनेगी, real है, on the same side बनेगी, और enlarged बनेगी, ठीक है, तो लिखना पड़ेगा, real बनेगी, magnified बनेगी, और inverted बनेगी, method समझ में आ रहा है कि कैसे मन में चेक करन और हमकरने, next question question है if you sit in a parked car you glance in the rear view mirror and notice a jogger approaching आपकी गाड़ियों में जो mirror लगा हुआ है आप तीछे देख सकते हैं गाड़ी आ रही है वो पहले बताओ वो convex mirror है कि concave मेरा रहे अगर convex बोलते हो तो कौन सी image बनाता है virtual क्या concave हो सकता है नहीं क्यों क्योंकि क्योंकि distance बहुत जादा है jogger का और पिशे गाड़ियों का और हमें न view जादा देखना है ऐसा भी बोला जाता है पर आप ये भी समझें कि ये किसी भी हालत में real image तो बनाई नहीं सकता क्योंकि real तो उल्टी दिखती है और अपने को बंदे कैसे दिखते हैं सीधे दिखते हैं गाड़ी तो सीधी दिखती है तो image तो virtual ही बनती है point number one और image जो virtual बनती है अपने को कैसी चाहिए virtual छोटी चाहिए और छोटी किस में दिखती है Convex में Concave में क्या दिखती है बड़ी दिखती है अपने को छोटी चाहिए ताकि जादा view आ सके जादा गाड़ी यहां आ जाए उसमें सही है यहां तक तो Convex mirror है Convex का virtual का case होता है आप question ही है कि jogger 5 meter per second से भागता आ रहे है मैं आरकी parking में ख़डा हूँ तो jogger का यू नहीं दिया jogger का की velocity देदी move करने की velocity देदी और आपको पताने है how fast is the image of the jogger moving when jogger is at a distance of 39 meter पर बाकी भी हो जाएंगे पर इस थर्टी नाइन का से case solve करते है तो जब उसका distance 39 है तो आपको बताने है कि उसकी velocity क्या रही होगी image की velocity क्या रही होगी आपको क्या दिखा शीशे में क्या दिखा actual तो पता है 5 है पर image की velocity क्या है यह question है तो आपने क्या करने है क्योंकि convex है radius positive है focal length f by 2 से positive है आपको object कहां given है 39 पे अब u minus 39 पुट करें mirror का formula यूज़ करें और v निकाल लें जब वो jogger 39 meter पे था तो आपको image कहां नजर आ रही है इतने distance पे नजर आ रही है right clear है jogger की speed कितनी है 5 5 meter की दूरी cover करता है jogger एक second में 5 meter per second तो अगले एक second में jogger आपकी गाड़ी के पास आ गया पहले कितने meter पे था 39 5 meter पास आ गया तो अब distance कितना रह गया 34 U with negative sign तो पहले कितना distance था 39 पास आ गया 5 meter एक second में तो अब distance कितना रह गया 39 में से 5 गया 34 U is negative अब बताओ jogger की position क्या है image की तो U minus 34 put करके focal and फिर से 1 put करके आपने V निकाल लिया और नई image की position आ गई नई position jogger की आ गई तो यह position change कितनी देर में होई एक second में तो jogger का जो V पहले image यहाँ पर थी तो image ने कितना distance cover किया दोनों को minus कर ले image ने इतना distance cover किया image ने इतना distance cover किया कितनी देर में एक second में तो तुम इस image के distance को एक second time divide कर दो image की क्या गई average speed आ गई please important है this is not instantaneous speed क्यों सी speed है average क्योंकि एक second में 5 meter distance cover हुए मुझे यह नहीं पता कि एक second के अंदर उसने क्या किया कि मैंने तो initial image का distance ले लिया final ले लिया और final में इस initial को minus कर दिया क्या पता रास्ते में accelerate करता हुआ भग के आए मैं कह नहीं सकता तो इसलिए word मैंने क्या use किया यहां पर average speed तो समझ में आ रहा है कि क्या logic average speed निकालने का jogger की average speed कैसे निकलेगी कोई doubt इसमें लेकिन अगर वो यह कहेगी instantaneous speed निकालो जो उसकी speed 5 है उस time image की speed कै यह मत बताओ कि एक second बात क्या हुआ अब भी यह भी बताओ क्या हुआ तो इसके लिए आप एक काम करना यह लिखो formula इसको करो time के साथ differentiate focal अब ने को calculus use करो न instantaneous word आ गया अब instantaneous में focal length क्या है constant तो इसकी differentiation minus 1 v की power minus 2 dv by dt minus 1 u की power minus 2 du by dt अब यह jogger की object की speed है और यह image की speed है तो यहां से rearrange करके यह value आ गई है तो rearrange करके यह value आ गई तो image की speed is minus v square by u square यानकी magnification square into du by dt ठीक है आतर तो आपके पास यह value आ गई अब जो question में क्या कह रहे है कि u jogger कहा पर है minus 39 पे तो उसकी image कहा पर बनी होगी जब वो 39 पे है उसको move न करवाना उस incident पर solve हो रहे question उसी incident के उपर तुम mirror का formula लगा के v निकाल दो तुम v put करो 39 by 40 you put 39 और object की speed put करो कितनी थी 5 उसी incident पर आपको image की speed पता लगती answer यह actual तरीक है tyq competition के अंदर आपको जब questions आएंगे आप ऐसे करना आपको instantaneous पर question है वो हर book के अंदर same question है और method भी कि मनने मैं ऐसे बता रहा हूँ मैं आपको आप YouTube देखेंगे उस पर सबने वही किया हुआ है वह average speed है लेकिन आपके question में speed mention करता है तो आपको instantaneous में कालने पड़ती है आप यही method यूज़ करना यह सबसे shortcut भी है और असान तरीका भी है answer vary करेगा क्योंकि वह instant पर काम कर रहा है और वह average में काम कर रहा है point समझ में आ रहा है लेकिन कैसे करने मैंने booklet के अंदर किया हुए आने वाले time में अभी दिखाता हूँ वह भी आएगा भी आज कि उसमें तो समझ में आ रहा है क्या logic है इसका ठीक जैसे question है 5 cm long needle तो object का size कितना है 5 cm इस place 10 cm from convex mirror u कितना है minus 10 और focal length 40 क्योंकि convex है तो focal length is plus 40 तो at least मैं एक काम को करी सकता हूँ मेरे पस f पता है u पता है तो मैं v निकाल सकता हूँ मेरा भी positive आ गया अब u क्या है negative v क्या आ गया positive तो image is formed on the other side जो other side है वो virtual बनेगी तो image real नहीं बन सकती image क्या बनेगी virtual बनेगी और 8 cm दूर बनेगी अब मेरे को यह बताने की image का size कह है इसके लिए मैं magnification वाला formula यूज करता हूँ लेकिन जब mirror में magnification यूज की जाती है sign minus मत बूलना lens में मत लगाना mirror में हमेशा लगाना height निकालनी है h2 object की height 5 cm given है v में निकाल चुका हूँ यू मुझे पता है cross multiply करके height 4 आ गई 4 positive आएगी और वैसे भी virtual image है तो positive ही आएगी यह rule है magnification का तो idea समझ में आ रहेगी क्या logic है फिर वो यह पूछेगा question में क्या होगा size of image needle को अगर मैं needle को mirror से दूर लेता हुआ जा रहा हूँ आज हमने किया था भी अगर mirror से object दूर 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 जाए तो image छोटी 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 होती रहती है और infinite distance बिल्कुल focus पे बहुत एक point बन जाता है तो इसलिए बहुत छोटी होती जाएगी focus की तरफ जाती जाएगी और size goes on decreasing और एक point बन जाएगा कुछ देर के बाद point समझ में आ रहे है कि क्या logic है इसका mirror की problem lens की तरह ही almost lens से उल्टा जादा simplified है lens में तो फिर भी टेड़ी चीज़े थी इसमें इतनी नहीं है next झाल झाल पे लिए एक न स्क्वेर वायर है पहले बात को समझे लो स्क्वेर वायर की साइट 3 और स्क्वेर वायर ऐसी नहीं पड़िय हुई ये डियागराम ऐसा नहीं है ये डियागराम ऐसा है तो एक square wire है 3 by 3 की और इस mirror से ऐसे पड़ी हुई है तो ये 25 cm दूर पड़ी हुई है according to question ये और ये figure ऐसी है तो इस case में मुझे बताना है कि ये कौन सा mirror है ये concave mirror है जिसकी vocal है 10 है concave है तो negative है और object का distance माइनस 25 है 25 cm पर माइनस में सबसे पहले आप solve करके V निकाल लो V कहाँ बन रहा है on the same side बन रहा है तो पकी बात है real image बनेगी image उल्टी बनेगी ये भी बता दूँ क्योंकि real image सीधी बनती नहीं real उल्टी बनेगी ठीक यहां तक अब real image का अगर मानलो एक side के लिए स्क्वेर की side का है 3 cm तो imagine करें कि एक side object है तो magnification का formula लगा ले magnification क्या होती है h2 by h1 is equal to minus v by u v कह है minus 50 by 3 u कह है minus 25 magnification आगी और magnification क्या होती है h2 by h1 और h1 कितना है 3 क्या हाइट कितनी थी पहले 3 अब image की height क्या आएगी square की cross multiply करके 2 और minus sign का मतलब क्या बनेगा square उल्टा बनेगा minus उल्टा बनेगा लेकिन square की side क्या होगी 3 की जगा 2 तो फिर square का area क्या बनेगा image का 2 into 2 चार area बनेगा तो तुमने square की side object माल ने नहीं है 3 cm की magnification के formula से क्या कर लेना है उसके बाद h2 निकाल लेना है फिर height आफ image आगी और उसका square करके आपके पास area जाए आइडिया समझ में आ रहा है यहां तक क्या करना है इसमें ठीक दो ठीक में, आपकेSTल ले डाबा है ऑश कर रहा है इसरो यचित के बाहा है इसरो है wreck आप सिंवगत on झाल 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 कुश्चन है कनकेव मिरर औफ फोकल लेंट तो यह कनकेव मिरर है इसकी फोकल लेंट 10 है तो माइनस 10 है इस प्लेस अट डिस्टेंस अफ 35 सेंटीमेटर फॉम दी वाल इस दिवार से इसकी दूरी 35 सेंटीमेटर है टोटल how far from the wall मैं दिवार से object को कहा रखूँ मुझे ये निकाल ला है मैं कहा रखूँ ताकि image कहां पर बन जाए wall पे तो image कहां पर बन जाए wall पे अब wall की दूरी कितनी है 35 तो यानि इमेज जो है वो कहां पर बनने चाहिए minus 35 कि उसने क्या बोला कि image दिवार पर बनने चाहिए दिवार 35 सेंटीमेटर दूर है और उन्दी सेम साइड है object के तो V तो हो गया minus 35 focal length आपको पता है तो यहां से यू निकाल लो minus 14 लेकिन problem है यह है कि minus 14 में यह आया 14 क्योंकि जो mirror है अपना distance pole से निकालेगा अपने को कहां से निकालने है दिवार से निकालने है total कितने है 35 35 में से 14 गया तो दिवार से object का distance आजाएगा minus करके 21 cm आएगा तो points में आ रहे है क्या करना है इमेज कहां बननी है पता लग रहे focal length पता है फिर object का distance pole से आगया दिवार से निकालने के लिए 35 में से minus कर दिया clear है यहां तक quit out इसमे next झाल झाल प्लेस अट डिस्टेंस अफ 40 cm यू नेगेटेव है कनकेव मिरर है तो नेगेटेव है तो एफ आ जाएगा नेगेटेव है तो पहले तो यू और एफ से पहले वी निकाल लो तो image कहां पर बन रही है 24 cm on the same side तो real image बन रही है वो कह रहा है how much does the image move अगर मैं object को mirror की तरफ ले आया 15 cm पहले object की दूरी क्या थी 40 मैं 15 cm पास ले आया अब दूरी कितनी होगी 40 में से 15 को क्या करना पड़ेगा minus क्या हैगा 25 तो यू तो negative है 25 और focal length तो आपको पता ही यहाँ पर कितनी है minus 15 तो आप नई image की position निकाल लेना पहले image कितनी दूरी पर थी 24 minus 9 को छोड़ो तो same side है अब image कितनी दूरी पर 37.5 तो image ने कितनी distance को cover किया इन दोनों को आपने minus कर लेने answer आता हैगा 13.5 point समझ में आ रहे हैं यहाँ तक क्या करना है ठीक logic समझ में आ रहे हैं क्या करना है इसमे और क्योंकि आप object को past लेके आ रहे हो हमने आज diagram में देखा था image दूर जाती जाएगी ठीक है यहाँ तक idea समझ में आ रहे क्या है यह अभी नहीं करना यह हम अभी class अभी करेंगे next time यह अभी हम अभी करेंगे नहीं टूर प्राविभी झाल झाल जब यह रख दिया यहाँ पर हिट करती है तो इमेज यहाँ बनती है जब यह रख इसको हिट करती है तो यह अपनी इमेज भी यही बनता है तो एक इमेज कंकेव ने बनाई और एक इमेज प्लेन मिर ने बनाई और बनाई कहाँ पर तो आई पॉइंट पर बनाई थी गहां तर क्या निकालना है इव दि प्लेन मिरर इज अटर डिस्टेंस अफ चौबिस सेंटीमेटर फॉम दी अब्जेक्ट तो यह प्लेन मिरर और अब्जेट के बीच में डिस्टेंस गिवन है टूंटीफोर और क्वेस्टन में इस मिरर और इसके बीच में डिस्टास गिवन है थाडीसिक्स तो अगर यह थाड़ीू है अगर यह 24 है तो बचा हुआ कितना है बारा सही है और plane mirror का क्या concept है plane mirror के लिए जितनी दूरी पे object है उतनी दूरी पे image है तो plane mirror के लिए object कितनी दूरी पे है 24 तो image भी कितनी दूरी पे बनी 24 अब 24 में से ये कितने है 12 तो फिर ये कितने है 12 तो इस mirror के लिए pole से ये distance कितने है 12 तो कंकेव मिरर का V पते आपको प्लस बारा और कंकेव मिरर का U पते आपको माइनस 36 अब यू पते वी पते मिरर का फॉर्मला लगा कि F निकाल ना अंसरा चाहेगा आपको आपको ले फोकल ने का लिए इसने माल भाट गए ठोड़ है कि कार लोगव यहां लगर कि नेक्स्ट क्विश्चन है अब्जेक्ट इस केप्ट इन फ्रंट आफ अ कन्केव मिरर फोकल एंद पंदर है तो आफिसे माइनस पंदर है इमेज फॉर्मड इस थ्री टाइम्स इस साइब आफ दी अब्जेक्ट एंग ए तीन मैनिफिकेशन है तीन दो पॉसिबल डिस्टेंस बताओ मिरर से क्या होंगे यू निकालने और यू भी दो बार दो बार क्यों तो इक कंके मिरर में दो केस बनते हैं एक रियल का और एक वर्चुल का तो तुम एम और ये फॉर्मला यूज कर देना यू का जब यू फॉर्मला यू लिज और यू उस करोगे तो इस फॉर्मले में मैंग्निफिकेशन को रियल के लिए क्या पॉट करोगे माइनस तीन क्यों क्योंकि रियल इमेज इन्वर्टेड बनती की इनवर्ड Mr. लिए- मैंनिबर्टे के लिए और सेम चीज वर्चुल की लिए और मैंनिबकेशन किया कर देना पॉजिटिव, आppenंस बॉермिकتهराओ जाएगा तो दो बार य Pale рад शाजए अपर सेट ही है citent नेक्ट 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 प्रश्चन ए अधिन रॉड ओफ लेंथ एस पाइट री इस प्लेस्ट अलॉड अप्टिकल आक्सिज ऑफ के लग इसे ना ऐसे लेटीव यह रॉड ऐसे एसे नहीं है यह ऐसी है थोड़ी बड़ी बिनगी हाइट में कोई बात नहीं है आप ऐसे लेटीव इसे बढ़े लो तो रोड की जो लेंथ है वो एफ पाइठी है ऐसे में फपाइठी है कंकेव मिररे ठीक है अब किया रहे और फोकल लेंथ एफ है इमेज बीचीद रीयल रियल का मतलब कहां बनेगी और दी सेम साइड बनेगी अब रीयल ए तो इन्वर्टिड बनेगी इन्वर रोड की position है उसको touch करती भी बनेगी अब logic ही है अगर आपकी एक side object की और image की touch कर रही है और image inverted बन रही है तो obviously यह तो यह diagram ऐसा बनेगा यह diagram ऐसा बनेगा अब इसके अंदर इसकी एक side हर हालत में center पे ही लाए करनी चाहिए कि हमने आज एक diagram किया था कि अगर आपका object center पे है तो image भी center भी बनती है अगर आपका object यहां पर है तो image आप यहां चाहते हो यहां से start चाहते हो तो obviously फिर आपको क्या करना पड़ेगा आपको इसमें यह center मानना पड़ेगा और center का मतलब है यह radius है radius का मतलब क्या है 2F है क्या radius का formula क्या होता है twice अब आपको यह पता लग गया कि आपकी rod की image ऐसे ब सब्सक्राइब नहीं है आप एक काम करें पहले यह side लेने है यह object ले ले इस object की दूरी पोल से कितनी है 2F minus F by 3 तो U के लिए क्या ले ले माइनस 2F minus F by 3 focal length concave की negative ले ले मिरर का formula लगा ले वी की value आगी minus 2.5F आपको पता लग गया कि image बन रही है 2.5F उस तरफ अब देखो ना आपको यह पता लग गया कि यह जो side दिख रही थी वो यहाँ बनेगी तो यह distance कितना है 2.5F यह distance कितना था 2F तो यह क्या distance बनेगा 2.5F मेंसे 2F minus कर करके यह value आएगी 0.5F तो length क्या बनेगी rod की 0.5F Magnification निकालनी है तो जो distance जो इसकी नई length है पुरानी length से divide कर दो तो magnification आएगी 1.5, 1.5 लंबी बनेगी idea समझ में आ रहे है कि क्या logic है इसका ठीक घर जगे practice करनी है इसकी झाले पनेंशिक matches 好ाण!